नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, एक बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि और एक बहुत ही महत्वपूर्ण सफलता, और वो भी सफलता हमारे भारतीय सेना को लेकर। भारतीय सेना का एक ऑपरेशन जो 40 साल पहले चलाया गया था, जिसका नाम था Operation Meghdoot, जिसके सफलतापूर्वक 40 वर्ष पूरे हो चुके हैं, चार दशक पूरे हो चुके हैं और ये एक बहुत बड़ी सफलता है अपने आप। सियाचिन ये वो जगह है जो कि दुनिया के सबसे ऊंचे, जिसे आप कह सकते हो सबसे ऊंचा रणनीतिक क्षेत्र, युद्ध क्षेत्र के तौर पर जाना जाता है। सियाचिन ग्लेशियर दुनिया के सबसे ऊंचे ग्लेशियर्स में से एक माना जाता है। और इस जगह की अगर बात किया जाए तो सियाचिन को लेकर अगर हम लोग चर्चा करें तो यहाँ पर गर्मी में तो ग्लेशियर जैसी जगह पर तो गर्मी होती नहीं। ठंडक के दिनों की बात किया जाए तो यहाँ पर ठंड के दिनों में टेम्परेचर माइनस फिफ्टी डिग्री हो जाता है। अब आप सोचिए माइनस फिफ्टी डिग्री के टेम्परेचर पर देश के भारतीय जाबाज सैनिकों का वहां पर उपस्थित होना, सोचिए, सिर्फ सोच लीजिए माइनस फिफ्टी डिग्री, आप चार डिग्री पांच डिग्री सोच लेते हैं तो शरीर की हड्डियों से आवाज आने लगती है कड़कड़ कड़कड़ कड़। अब आप सोचिए कि जहां का टेम्परेचर माइनस फिफ्टी डिग्री होगा वहां पर तो हड्डियों में से आवाज भी नहीं आने वाली, इतना जबरदस्त ठंडक होगा कि साहब हड्डियों में से आवाज भी नहीं आएगी। तो ऐसे दुर्गम, ऐसे महत्वपूर्ण रणनीतिक तौर पर के क्षेत्र पर महत्वपूर्ण सियाचिन पर हमारे भारतीय सेना के द्वारा एक महत्वपूर्ण अभियान चलाया गया था, जिसे नाम दिया गया था Operation Meghdoot. ये नाम क्यों आया, कैसे आया, उसकी चर्चा भी हम लोग करते हैं। एक नक्शे के माध्यम से सियाचिन की भौगोलिक परिस्थिति देख लेते हैं। अगर आप यहां पर देखेंगे तो हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत का काराकोरम श्रेणी और काराकोरम श्रेणी का ये आपको गोल सर्किल में, राउंड रेड सर्किल में आपको सियाचिन दिख पा रहा होगा, और जिसको देख करके आप एक बात तो साफ अंदाजा लग पा रहा है कि ये इलाका भारत और पाकिस्तान के बीच में पड़ता है। अगर आप पाकिस्तान के हिस्से को देखेंगे तो गिलगित बाल्टिस्तान है, और इधर भारत को देखेंगे तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाला आपको रीजन दिखाई पड़ेगा। तो ये सियाचिन ग्लेशियर बहुत ही महत्वपूर्ण, रणनीतिक तौर पर महत्वपूर्ण क्षेत्र है। और अगर इस जगह पर जिस भी देश की सेना पहुंच जाती है, जिस भी देश का मतलब भारत और पाकिस्तान में से, जो भी यहाँ पहुँच गया वो ऊपर बैठकर नीचे की होने वाली सारी घटनाओं का लद्दाख में, कारगिल में, श्रीनगर में, यानी जम्मू कश्मीर वाले रीजन में किसी भी प्रकार का होने वाला हलचल को देख सकता है और देख ही नहीं सकता, एक तरीके से उसे वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब भी कर सकता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है। इस जगह को लेकर विवाद की अगर बात किया जाए तो भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के साथ ही विवाद शुरू हो गया था। कराची वाले अगर सत्र को लेकर देखा जाए, जो कराची सम, समझौता हुआ था, उसमें मतलब एक से अच्छी साफ सुथरी लकीर सीमा रेखा न बन पाने के कारण ये ए, विवाद का कारण बना रहा सियाचिन। दोनों देश अपना अपना दावा करते रहे। भारतीय भूगर्भ सर्वेक्षण विभाग ने अपनी ओर से कई सारे यहाँ पर दौरे वगैरह किए और अपनी अपनी बातों को, अपने रिसर्च को और तर्कों को रखा। जैसे जैसे समय आगे बढ़ता चला गया, दोनों देशों की शक्तियाँ, दोनों देशों की सैन्य शक्तियाँ ताकतवर और मज़बूत होती चली गईं, तब हलचल शुरू हो गई। ये बात है 13 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी की। भारत के सरकार को, भारत के जो हमारे रॉ और इस प्रकार के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है, उनको खबर लगती है कि पाकिस्तान 17 अप्रैल तक सियाचिन पर कब्जा करने का प्रयास कर रहा है। उसके लिए वो अपनी जो सैन्य शक्ति है उसका वो प्रयोग कर रहा है। अब ये भारत की सेना के लिए एक प्रकार का चैलेंज भी था और भारत की सेना के लिए एक महत्वपूर्ण गतिविधि भी हो जाता है, क्योंकि किसी भी कीमत पर इस जगह का, क्योंकि ये जगह सिर्फ़ पाकिस्तान के लिए ही नहीं, ये चाइना की नजर से देखिएगा तो ये वो जगह है जहाँ पर आप पाकिस्तान और चाइना दोनों का एक प्रकार से आप देख सकते हैं प्रॉब्लम क्रिएट करेगा भारत को, कोई भी देश कब्जा करता है। फ़िलहाल अभी तो पाकिस्तान की ओर से प्रॉब्लम चल रहा था। हाइट अगर आप देखेंगे तो करीब करीब बीस हजार फीट की ऊंचाई है समुद्र तल से अगर देखा जाए तो, तो काफी ऊँचा है, ठंडक काफी ज्यादा है। लेकिन पाकिस्तान की सेना ने तय किया कि सियाचिन पर हम कब्जा करेंगे, सत्रह तारीख तक कब्जा कर लिया जाएगा। उनका अपना ये प्लान है जिस पर वो अपना एग्जीक्यूशन कर रहे हैं। इस बीच जब भारत को खबर लगी तो भारत ने तुरंत एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम है Operation Meghdoot. और ये नाम जो लिया गया Operation Meghdoot, तो आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा, एक बहुत विद्वान व्यक्ति हैं जिनको कालिदास जी के नाम पर जाना जाता है। कालिदास का एक बहुत ही प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ है जिसका नाम मेघदूत है, तो उस मेघदूत से नाम ले लिया गया Operation Meghdoot का। अच्छा, सियाचिन का भी मैं आपको शाब्दिक अर्थ और लगे हाथ बता दूँ, फिर आपको बताता हूँ। तो सियाचिन का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो एक तरीके से आप कह लो कि गुलाब का उद्यान कह लो, गुलाब का बगीचा कह लो। ये जो सियाचिन शब्द है, इसका जो बाल्टिक भाषा में वो गिलगित बाल्टिस्तान वाला, वहाँ पर जो बोली जाने वाली स्थानीय भाषा है, उस भाषा का ये शाब्दिक मतलब निकल कर आता है। तो इस बीच आप देखेंगे कि मैंने आपसे कहा ना कि भारत और पाकिस्तान दोनों के लिए एक तरीके से महत्वपूर्ण हो जाता है। पाकिस्तान अपनी ओर से एक ऑपरेशन चलाने का, यानी कि सियाचिन पर अपना कब्जा करने के उद्देश्य से एक ऑपरेशन चलाने वाला है, जिसकी तैयारी कर रहा है, और वो है ऑपरेशन अबाबील। इस ऑपरेशन को चलाकर 17 अप्रैल तक पाकिस्तान सियाचिन पर अपने कब्जे को बनाने की योजना बना रहा था। लेकिन जैसे ही ये खबर भारत को लगती है तो भारत की सेना ने चार दिन पहले ही, और अगर आप गौर करिएगा तो ऐसा ही कुछ लक्षद्वीप के साथ भी हुआ था। कुछ ही घंटे पहले लक्षद्वीप में भी भारतीय सेना ने पहुंचकर झंडा फहरा दिया। वही कहानी सियाचिन के साथ होने जा रही है। तो बैसाखी का दिन है, त्यौहार है बैसाखी का, और बैसाखी के इस त्यौहार को ध्यान में रखते हुए तो त्यौहार और साथ ही साथ मतलब ये एक तरीके का आप कह सकते हो कि पाकिस्तान की सेना हो सकता हो कंफ्यूज हो या उसको कंफ्यूज किया जा रहा हो कि देखो हम लोग कहते हो बैसाखी उसाखी त्यौहार है भाई, हम बढ़िया बैसाखी उसाखी मना रहे हैं, है ना। और उस वक्त उनको लगा कि आराम से लोग जब बैसाखी मनाएँगे हम जल्दी से जल्दी अपनी सेना पहुँचा देंगे। उन्हें क्या मालूम कि बैसाखी के दिन जब भारत के आम लोग बैसाखी का त्यौहार मना रहे हैं, सेना अपना एक विशेष अभियान चला रहा है जिसे Operation Meghdoot कहा जा रहा है। और ठीक चार दिन पहले यानी तेरह तारीख उन्नीस सौ चौरासी को इस ऑपरेशन को पूरा कर लिया गया और तब से लेकर आज तक सियाचिन पर भारतीय सैनिकों का, भारतीय सेना का जमावाड़ा बना हुआ है। लेफ्टिनेंट जनरल हूण और लेफ्टिनेंट कर्नल खन्ना साहब की अगुवाई में यह मोर्चा संभाला गया और इस मोर्चे पर जीत प्राप्त कर ली गई। जब तक पाकिस्तान की सेना पहुँच पाती तब तक उन्हें खबर लगा कि भैया हाथ को आया लेकिन मुँह को न लगा। मतलब कुल मिलाकर हम लोग सोच तो पा रहे थे लेकिन फ़िलहाल पहुँच नहीं पाए। और इन पिछले 40 सालों में लगातार देखिए, लगातार रिसर्च की बात करें तो रिसर्च लगातार बढ़ रहे हैं, रिसर्च आगे बढ़ रहे हैं। और भारत में भी अगर आप देखिएगा तो पिछले 40 सालों के दौरान अगर आप देखेंगे तो नो, जिसे नहीं कहते नवाचार जिसे कहा जाए, तो रोज नए प्रकार के आविष्कार, रोज नए प्रकार के रिसर्च, तो वो सेना के सामान की भी अगर बात किया जाए तो वहाँ पर भी नए नए चीजों का ताकि ऐसे सर्द, ऐसे दुर्गम, सियाचिन ये बर्फ का रेगिस्तान है, कोई मामूली जगह नहीं है, दुनिया का ये बर्फ के रेगिस्तानों में से एक आता है। अब वहाँ पर आप सोचिए कि अगर सामान्य परिदशा में सैनिक जाएगा तो वो कैसे वहाँ पर जीवन जी पाएगा, कैसे वो देश की सुरक्षा कर पाएगा। तो लगातार हथियार, उन्नत किस्म के हथियार चाहिए उनको पहनने के लिए, कि उन्नत किस्म का कुछ मतलब होता नहीं, कुछ जैकेट वैकेट टाइप का हो, कुछ ऐसा उनको मिले। और चूँकि यहाँ पर बर्फ के तूफान भी अक्सर आते रहते हैं और जिसमें कई एक बार ऐसा हो जाता है कि बर्फ के तूफान में रास्ता भटक गए, बर्फ के तूफान में फंस गए और कई बार मृत्यु तक हो जाती है। तो ऐसी विकट परिस्थिति से बचने के लिए रोज लगातार होने वाले नए नए रिसर्च का परिणाम ये है कि अब भारतीय सेना को लगातार जो अत्याधुनिक सामान है वो मिलते जा रहे हैं और साथ ही साथ वहाँ तक पहुँचने के लिए जो अलग-अलग प्रकार के हेलीकॉप्टर और भी जो ड्रोन है जिनसे उन जगह पर, क्योंकि एक एक जगह तक तो हम आप आ, रोड को, सड़क को बना सकते हैं, लेकिन उसके बाद तो बहुत दिक्कत होने वाली है। तो ऐसी दशा में वहाँ पर वस्तुएँ, रसद, सेना के हथियार कैसे पहुँचाए जाए, इन सब के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। एक नए प्रकार का जैकेट भी बनाया गया, वेदर जैकेट बनाया गया, जिसमें एक गैजेट भी लगा दिया गया भारतीय सेना के द्वारा, जिससे मौसम के बारे में लगातार जानकारी, अगर बर्फ का तूफान आ रहा है तो ऐसी दशा में हम सुरक्षित जगह पर पहुँच जाएँ, केबल वे वगैरह बनाना, ताकि ऐसी किसी भी दशा में हम रास्ता ना भटके, हम कहीं और ना पहुँच जाएँ या मृत्यु ना हो, ऐसी सभी परिस्थितियों से बचने के लिए सारे प्रयास किए जा रहे हैं। और हम लोग ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि भारतीय सेना, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि दुनिया की बाकी की सेना के सैनिक कमजोर हैं, कहना भी नहीं चाहिए, लेकिन भारतीय सेना के सैनिकों की जाबाजी की अगर बात करें तो भैया भारतीय सेना की जाबाजी को लेकर दुनिया के तमाम देश ऐसे हैं जो जानते हैं कि इन सैनिकों के पास हथियार भले कम हो, वो जो साहस है ना, वो जो अंदर शेर, वो जो शेर है ना, वो कुछ भी कर सकता है। इसीलिए देखिए अक्सर आप लोग ने टीवी में एक फिल्म देखी होगी, सिंघम उंगम करके आती रहती है ना, सिंघम वगैरह, उसमें दिखाई पड़ता है। और साथ ही साथ हम लोगों के भारत पाकिस्तान युद्ध को लेकर कुछ फिल्में भी बनी, वहाँ पे भी देखिए, घायल भारतीय सैनिक, लेकिन उसके दिल में बस एक तमन्ना है कि मुझे अपने देश के लिए, अपने माँ के लिए, अपनी धरती माँ के लिए कुछ करना है, तो मैं तो मरूँगा, छोड़ूँगा नहीं यार, अगर मैं अकेले मर रहा हूँ तो कम से कम चार पाँच को मार के जाऊँगा भाई, ठीक है। तो वो जो एक जज्बा है ना, उस जज्बे ने आज भी इस दुर्गम क्षेत्र पर भारतीय सैनिकों का जो एक जमाव वाला, जो एक कब्जा है, वो बरकरार रखा है। और इस बहादुरी, इस जज्बे ने, आप दुनिया माने या ना माने, मैं तो इस बात को मानता हूँ कि भारतीय सैनिकों के इस जज्बे ने पाकिस्तान को भी डरा करके रखा हुआ है कि तुम भी सहमे रहो। देखो, चीन आए दिन कुछ ना कुछ उल्टी सीधी हरकत करता रहता है, लेकिन चीन की भी हिम्मत नहीं पड़ती है इतनी जल्दी कि वो हमारे क्षेत्र में अंदर पहुँच जाए। ठीक है, कुछ बहुत मतलब उसके बारे में तो रक्षा विभाग ही सही से बता पाएगा कि क्या-क्या परिस्थितियाँ हैं, लेकिन एक आम आदमी होने के नाते, एक आम इंसान होने के नाते, एक आम भारतीय होने के नाते मेरे पास जो जानकारियाँ हैं, जो मैं जानता हूँ वो ये कि भैया देश और दुनिया, मतलब भारत देश की सेना से, भारत देश के सैनिकों से भैया दुनिया के लोग डरते हैं। और इसका उदाहरण हम लोग देख चुके हैं, सन पैंसठ की लड़ाई में भी देख चुके हैं, सन इकहत्तर की लड़ाई में भी देख चुके हैं, कारगिल में भी देख चुके हैं। भारत को कई बड़े-बड़े देशों ने धमकी दिया, ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, हमारी जो जहाज है, पानी वाले जहाज जो युद्धक पोत है वो पहुँच रहे हैं। भारत के भी हमारे नेताओं ने, हमारे राष्ट्राध्यक्षों ने कहा ठीक पहुंचाओ, इतनी हिम्मत पहुंचाओ नहीं, तुम पहुँच कर दिखाओ, तुम्हारा भी देख लेंगे हम। हिम्मत नहीं पड़ी साहब, ना अमेरिका की कभी पड़ी, ना चीन की कभी पड़ी, ना रूस की कभी पड़ी। कि अच्छा भैया इन लोग से कौन लड़े, है ना, ये मरने मारने वाले आदमी हैं, मरेंगे तो ठीक लेकिन मारे बिना छोड़ेंगे नहीं। तो कहीं ना कहीं इस जज्बे ने इस दुर्गम क्षेत्र पर भारतीय सेना का, भारत का जो अपना एक दबदबा है, भारत का जो अपना एक पकड़ है, वो बनाकर रखा है। और इस महान दिन को ध्यान में रखते हुए बस कुछ नहीं, मैं भारतीय सेना और भारतीय सैनिकों को सिर्फ और सिर्फ अपनी ओर से सैल्यूट कर सकता हूँ। और ये सैल्यूट इसलिए क्योंकि भारतीय सैनिकों की बदौलत मैं, आप या कोई भी अपना जो जीवन शांतिपूर्ण तरीके से जी पा रहा है तो उसका एक बहुत बड़ा कारण हमारे भारतीय सैनिक है। तो हम अपने सभी भारतीय सैनिकों को, अपनी भारतीय सेना को, अपने तिरंगे को सिर्फ और सिर्फ सैल्यूट कर सकते हैं। तो एक छोटी सी जानकारी Operation Meghdoot को लेकर थी जिसकी चर्चा मैंने आपसे किया, और मैं ऐसे अलग-अलग जानकारियाँ आपके सामने समय-समय पर प्रस्तुत करता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ ये जानकारियाँ आपको अच्छी लगी होंगी, पसंद आई होंगी। चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब कर लीजिए, कंजूसी कतई मत करिएगा। सब्सक्राइब करने में आपका कोई पैसा नहीं खर्चा होता है, सिर्फ एक बटन दबाना है, bell icon को दबा देना है, ताकि प्रॉपर टाइम टू टाइम आपके पास नोटिफिकेशन, वो चाहे वीडियो के हो चाहे वो मेरे लाइव क्लास के हो, वो आपको मिलते रहे। तो प्लीज रिक्वेस्ट है आपसे, इसको जाबाज और बहादुर सैनिकों की तरह से सब्सक्राइब करते रहे। आप छात्र हैं, छात्र भी अपने आप में, छात्र जीवन में भी वो अपने आप में एक सैनिक है, क्योंकि उसको भी तो एक युद्ध लड़ना है, उस युद्ध को जिसमें उसको लक्ष्य प्राप्त करना है अपनी सफलता का। तो अपनी सफलता के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक विद्यार्थी रूपी सैनिक से गुजारिश है कि वो चैनल को लाइक कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब करके bell icon को ज़रूर प्रेस कर दे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह की जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय समय पर आएँगी वो मैं आपको देता रहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बेस्ट ऑफ लक।